11 अगस्त को माननीय Supreme Court से B.Ed बाहर होने के बाद कल 28 अगस्त को एक बार फिर से B.Ed को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर का रास्ता माननीय Supreme Court ने दिखाया। यहां तक कि एमपी हाई कोर्ट ने B.Ed और एमपी सरकार को तगड़े यहां पर झटके भी दिए, लेकिन बाहर अभी नहीं किया है। 14 तारीख को सुनवाई है, फैसला होने के चांसेस उस दिन है। और इन्हीं सब चीजों को देखते हुए उनहत्तर हजार में चयनित शिक्षकों में काफी ज्यादा हड़कंप है और इसी हड़कंप का फायदा उठाते हुए डीएलएड अभ्यर्थियों ने एक कदम आगे बढ़ा दिया है। जी हां, बड़ी अपडेट आ चुकी है। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देख सकते हैं ये अभ्यर्थी हैं, एलपी मिश्रा सर के ऑफिस पर पहुंच चुके हैं। उत्तर प्रदेश के जाने माने अधिवक्ता हैं और ज्यादातर मामलों में ये जीत हासिल करते हैं। कल चाणक्य अधिवक्ता हैं इनके अमित भदौरिया जी, उनके साथ इन्होंने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से B.Ed को बाहर करने के लिए अपने सीनियर अधिवक्ता श्री एलपी मिश्रा जी से मुलाकात करके आगे की रणनीति पर चर्चा कर ली है। इनकी तैयारी पूरी तरह से पूर्ण है क्योंकि 11 सितंबर को इस मामले की सुनवाई होनी है और इन्होंने कहा है कि हम अपनी ईमानदारी से पूरी लगन से काम कर रहे हैं। 11 तारीख को मजबूती से पक्ष रखेंगे और एमपी हाई कोर्ट, 36 हाई कोर्ट और Supreme Court में बिहार शिक्षक भर्ती जैसे ही निर्णय B.Ed के पक्ष में लाने का प्रयास करने वाले हैं। तो बड़ा झटका यहां से उनहत्तर हजार में चयनित बीएडों को लग सकता है। वह राहत भरी इनके लिए खबर नहीं होगी क्योंकि लगातार इस तरह से मामले देखने को मिल रहे हैं, तो इनके लिए थोड़ा सा भी आसान नहीं होगा।